नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का पाथफाइंडर पर। सो ये तो हम सभी जानते हैं कि न्यूक्लियर ट्रायड की जो कैपेबिलिटी है वो तो भारत ने आज से कई साल पहले ही हासिल कर ली थी, लेकिन दोस्तों अब भारत अपने न्यूक्लियर ट्रायड कैपेबिलिटी के साथ-साथ अपने सी वेक्टर में जो सेकेंड Strike Nuclear Capability है उसको भी अब जल्दी ही हासिल करने वाला है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, खबर जो है कल ही सामने आई है। India is now fully ready to add to its fleet second submarine with the nuclear missiles. जी हाँ, यहाँ पर बात करी जा रही है INS Arighat की, जिसको लेकर अपडेट सामने आया है कि इस साल के अंत से पहले पहले इंडिया अपनी नेवल फ्लीट में दूसरी Nuclear Submarine को ऑफिशियली ऐड करने वाला है। इस पर्टिकुलर डेवलपमेंट के भारत को कुल मिला के तीन फायदे होने वाले हैं। सबसे पहली बात तो ये वाली जो न्यूक्लियर सबमरीन है इसके अंदर हमें अप्रॉक्सीमेटली बारह न्यूक्लियर मिसाइल्स देखने को मिलने वाली हैं, जो कि हम लोग डायरेक्टली इस सबमरीन के माध्यम से ही फायर कर पाएंगे। नंबर टू बात, इसके माध्यम से इंडिया बेसिकली एक एलीट लिस्ट का हिस्सा बन जाएगा, because पूरी दुनिया में वैसे ही केवल छः कंट्रीज़ हैं जिनके पास न्यूक्लियर सबमरीन्स देखने को मिलती हैं, लेकिन पूरी दुनिया में केवल पांच ही ऐसी कंट्रीज़ हैं, US, France, Britain, China and Russia, जिनके पास एक से ज़्यादा न्यूक्लियर सबमरीन मिलती है, और अब भारत भी उन कंट्रीज़ की सूची में शामिल हो जाएगा। And last but not the least, जो इसका सबसे बड़ा बेनिफिट है वो है कि इसके माध्यम से इंडिया को अब सेकंड Strike Nuclear Capability मिल जाएगी। इसको मैं बहुत ही सिंपल भाषा में अगर आपको समझाना चाहूँ तो मान के चलिए कि हमारी जो पहली सबमरीन है, मान के चलिए कि दुश्मन ने उस पहली सबमरीन को यहाँ पर किसी भी तरीके से डिस्ट्रॉय कर दिया है, तो उस केस में इंडिया के पास दूसरी न्यूक्लियर सबमरीन होगी जिसके माध्यम से वो एनिमी के ऊपर एक रिटेलिएटरी अटैक करने की क्षमता रखेगा, और इसी पर्टिकुलर रिटेलिएटरी अटैक को कहा जाता है the second strike nuclear capability, जो कि इस पर्टिकुलर सबमरीन की सबसे बड़ी विशेषता होने वाली है। बात करेंगे दोस्तों इस पूरी डेवलपमेंट के बारे में, बात करेंगे INS Arighat के बारे में, क्या होती हैं न्यूक्लियर सबमरीन्स, क्या इनकी विशेषताएं होती हैं, इन सभी चीज़ों को समझा जाएगा एंड कैसे इससे हमें बहुत बड़े फ़ायदे होने वाले हैं, पर्टिकुलरली हमारी न्यूक्लियर डेटरेंट पॉलिसी को लेकर उसके बारे में चर्चा भी करी जाएगी। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं, तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं।
आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूँगा कि Unacademy के ऑफलाइन सेंटर्स नई दिल्ली के करोलबाग, नई दिल्ली के मुखर्जी नगर एवं उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में आ चुके हैं। इन सभी ऑफलाइन सेंटर्स में जीएस कोर्सेज के साथ साथ CSAT, essay writing classes, current affairs coverage and test series जैसी सारी सुविधाएं अवेलेबल करवाई जाती हैं। आपको किसी प्रकार की भी डाउट है, आपको मेंटरशिप की आवश्यकता है तो आप लोग इन सेंटर्स को विजिट कर सकते हैं या फिर नीचे दिए गए फ़ोन नंबर्स पर फ़ोन भी कर सकते हैं। ऑल्सो हमारा फ्री स्टडी मटीरियल प्राप्त करने के लिए आप लोग हमारी Unacademy ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया गया है। ऑल राइट, सो सबसे बड़ा अपडेट जो कि हमें INS Arighat के संदर्भ में देखने को मिला है, बताया जा रहा है कि इस साल के अंत के पहले पहले गवर्नमेंट के द्वारा इस प्रोजेक्ट को हरी झंडी दे दी जाएगी और ये एक बहुत ही एम्बिशियस प्रोजेक्ट है। And the best part is कि ये मोस्टली आपका जो है इंडिजिनस प्रोजेक्ट होने वाला है, क्योंकि इसमें 90% जो कंपोनेंट्स इस्तेमाल किए गए हैं वो सारे के सारे हमारे इंडिजिनस कंपोनेंट्स का ही इस्तेमाल किया गया है। Now in order to understand कि INS Arighat बेसिकली क्या चीज़ है, हमें सबसे पहले समझना होगा न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन्स के बारे में। देखिए, न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन्स कुल मिला के दो तरह की होती हैं। पहली होती है न्यूक्लियर पावर्ड अटैक सबमरीन, दूसरी होती है nuclear powered ballistic missile submarine. इन दोनों ही मिसाइलों में हमें सिमिलैरिटी ये देखने को मिलती है कि इसके अंदर जो लगे हुए इंजन्स होते हैं उसको न्यूक्लियर फ्यूल के द्वारा यहाँ पर पावर मिलती है, यानी कि जो इसके अंदर ईंधन का इस्तेमाल होता है वो न्यूक्लियर ईंधन का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन जो पहले वाली मिसाइल है इसमें डिफरेंस ये है कि न्यूक्लियर फ्यूल तो इस्तेमाल होता है, लेकिन जो अटैक करने के लिए जो मिसाइलें इस्तेमाल होती हैं वो केवल टॉर्पीडोज या फिर छोटी-मोटी स्मॉल रेंज मिसाइलों का इस्तेमाल किया जाता है। उदाहरण के तौर पे इसमें आईएनएस चक्रा वाली सबमरीन्स आती हैं। ये दोस्तों वो सबमरीन्स हैं जो कि भारत ने कई साल पहले रशिया से लीज पे ली थी। लेकिन जो दूसरी मिसाइल, जो दूसरी सबमरीन्स आती हैं न्यूक्लियर बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन्स, इसमें न्यूक्लियर फ्यूल के साथ-साथ जो इसमें मिसाइलें आप लोग यहाँ पे लॉन्च कर सकते हैं वो बैलिस्टिक मिसाइलें या फिर इवन लॉन्ग रेंज मिसाइलों को भी लॉन्च कर सकते हैं, जिसमें कि आपको न्यूक्लियर वॉरहेड्स भी देखने को मिलते हैं। यानी कि न्यूक्लियर फ्यूल एक तरफ एंड साथ में आपको न्यूक्लियर मिसाइलें देखने को मिलती हैं जो कि इस तरह की सबमरीन्स को बहुत ही ज़्यादा घातक बना देती हैं। और इसी में एग्जाम्पल में आती है हमारी अरिहंत क्लास की सबमरीन। अरिहंत क्लास की सबमरीन, इसकी फ़ोटो भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। ये दोस्तों INS Arihant है जो कि इंडिया की पहली एंड फिलहाल इकलौती nuclear powered ballistic missile submarine है जो कि हमारी फ्लीट में देखने को मिल जाती है। लेकिन अब दोस्तों, अब हम लोग सिमिलर लाइंस पे, just exactly similar to INS Arihant, अब हम लोग INS Arighat को भी कमीशनिंग में करने वाले हैं। बताया जा रहा है कि बाय द एंड ऑफ 2024 इसको फॉर्मली इंडक्ट कर लिया जाएगा। इसमें ऑलमोस्ट सात साल का टाइम लगा है बिकॉज इसकी जो लॉन्चिंग है वो नवंबर 2017 में विशाखापट्टनम में करी गई थी। एंड ये भी आपको बता दूं कि INS Arihant को भी हमने दोस्तों लॉन्चिंग से लेके कमीशनिंग के बीच में जो समय लगा था वो भी अप्रॉक्सीमेटली सेवन ईयर्स का लगा था एंड INS Arighat में भी अप्रॉक्सीमेटली सेवन ईयर्स का ही समय हमें यहाँ पे लगने वाला है। अब अगर हम INS Arighat की स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो अगर मैं सिंगल लाइन में कहना चाहूँ तो INS Arighat और INS Arihant में ऑलमोस्ट मेजरली कोई भी डिफरेंस हमें देखने को नहीं मिलता। INS Arighat को indian navy का जो शिप बिल्डिंग सेंटर है विशाखापट्टनम में वहाँ पर बनाया गया है। इसके अंदर जो हमने इंजन यूज़ किया है वो साढ़े बयासी मेगावाट का प्रेशराइज्ड लाइट वाटर रिएक्टर है जिसको रशिया की मदद से हमने बनाया है। एंड दोस्तों अरिहंत एंड arighat में सेम देखने को मिलता है। दोनों की डिस्प्लेसमेंट 6000 टन की है, ये भी सेम देखने को मिलती है। स्पीड भी हमें लगभग सेम देखने को मिलती है। INS Arihant के अंदर जब वो पानी के अंदर सबमर्ज्ड होती है तो 24 नॉट्स, जब वो सरफेस पे होती है तो 15 नॉट्स एंड वो भी हमें arighat में सेम 24 एंड 15 नॉट्स की ही देखने को मिलती है। अगर मैं इसके अंदर लगी हुई मिसाइलों की बात करूं, आर्मामेंट्स की बात करूं, तो INS Arihant के अंदर कैपेसिटी है कि वो 12 के आसपास के फिफ्टीन सागरिका मिसाइल्स को होल्ड कर सकती है एंड INS Arighat में भी सेम कैपेसिटी है, वो भी 12 के आसपास के फिफ्टीन मिसाइलों को यहाँ पर होल्ड करने की क्षमता बेसिकली रखती है। आपको के फिफ्टीन मिसाइलों के बारे में ब्रीफली बता दूं, ये सागरिका मिसाइल्स इनको कहा जाता है। एंड आपने नाम सुना होगा शौर्या मिसाइल का। तो शौर्या मिसाइल जो कि एक आ, हमारी लैंड बेस्ड मिसाइल है, बस उसका सबमरीन वेरिएंट मान लीजिए, उसी को के फिफ्टीन कहा जाता है। एंड इसकी जो रेंज है ये मिनिमम साढ़े सात सौ से लेकर मैक्सिमम हमें पंद्रह सौ किलोमीटर की रेंज देखने को मिल जाती है। Also interesting to note, INS Arihant को दोस्तों कोड नेम दिया गया है S two and INS Arighat को कोड नेम दिया गया है एस थ्री। नाउ सबसे बड़ा सवाल तो ये आता है कि जब arighat और अरिहंत में कोई डिफरेंस ही नहीं है तो फिर ये हमारी हेल्प कैसे करने वाली है, हमें इसका फायदा क्या होने वाला है। दोस्तों इसका सबसे बड़ा फायदा होने वाला है इंडिया की न्यूक्लियर डेटरेंस को और भी ज़्यादा मजबूत करने के लिए। उदाहरण के तौर पे मान लीजिए कि हमारी जो अरिहंत वाली सबमरीन है, मान लीजिए कि उसमें किसी प्रकार की प्रॉब्लम आ गई है, या मान लीजिए वो मेंटेनेंस के लिए जो वहाँ पर शिपयार्ड के अंदर वापस गई हुई है, तो उस केस में इवन अगर अरिहंत अवेलेबल नहीं है तो उस केस में arighat हमेशा अवेलेबल रहेगी, जिसके माध्यम से हमारी जो न्यूक्लियर डेटरेंस कैपेबिलिटी है वो यहाँ पर बनी ही रहेगी। एंड दूसरा सबसे बड़ा फ़ायदा जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया कि मान के चलिए कि अरिहंत, अरिहंत को किसी भी कारण से यहाँ पे डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है, तो उस केस में हमारी जो arighat है वो यहाँ पर काउंटर स्ट्राइक करने के लिए, यानी कि वापस रिटेलिएटरी स्ट्राइक करने के लिए सक्षम मानी गई है।
जिससे कि अगेन हमारी जो न्यूक्लियर डेटरेंस है वो बनी रहेगी एंड हमारी जो Second Strike Capability है वो भी यहाँ पर बनी रहेगी। वैसे मैं आपको बता दूं, यहाँ पर एक्सपर्ट्स का तो कहना है कि इंडिया को दो नहीं बल्कि कम से कम तीन यहाँ पर सबमरीन्स की, अ, होनी ज़रूरी है, because मान के चलिए कि हमारी एक सबमरीन किसी कारण से मेंटेनेंस पे गई हुई है, तो एक्सपर्ट्स का कहना है कि एक सबमरीन हमें अरेबियन सी में एंड दूसरी सबमरीन हमें हर टाइम पे बे ऑफ बंगाल में डिप्लॉय करनी ही चाहिए। खैर वो आगे की कहानी है, लेकिन फ़िलहाल यहाँ पर कहा गया है कि इससे हमारी जो न्यूक्लियर डेटरेंस है वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो सकती है। एंड ऑल्सो ये पर्टिकुलरली China को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। अगर आप China की नेवी का ट्रैक रिकॉर्ड देखें तो पिछले पंद्रह सोलह सालों से चाइनीज़ नेवी अपने एसेट्स को बहुत तेज़ी से बना भी रही है और डिप्लॉय भी कर रही है। पर्टिकुलरली अटैक सबमरीन्स की बात करें, हम टाइम टू टाइम देखते रहते हैं कि वो इंडियन ओशन के रीजन में जानबूझ के अपनी सबमरीन्स को यहाँ पे भेजते हैं और बोलते हैं कि हम लोग तो एंटी पायरेसी ड्यूटी करने आए हैं, लेकिन वो सभी जानते हैं कि वो एक तरीके से भारत को भारत के ही एरिया में डराने का प्रयास किया जाता है China के द्वारा। सो इस चीज़ को भी ध्यान में रखा गया है। एंड ऑल्सो अगर आप रिसेंटली देखें तो China के पास अब कुल मिला के तीन बड़े-बड़े एयरक्राफ्ट कैरियर्स हो चुके हैं। पहले दो थे, शानडोंग एंड लाइनिंग, एंड अब दोस्तों इसी साल मई में China ने अपने सबसे बड़े एयरक्राफ्ट कैरियर की भी सी ट्रायल्स को कंप्लीट कर लिया है, called as the Fujian aircraft carrier. और अगर हमें China के खिलाफ अपनी न्यूक्लियर डेटरेंस को मेंटेन करना है तो उस केस में हमारे पास ये जो दो सबमरीन्स हैं ये बहुत ही बड़ा यहाँ पे मदद कर सकती हैं, because nuclear submarines के अंदर ये क्षमता होती है कि वो एयरक्राफ्ट कैरियर्स के अगेंस्ट भी एक डेटरेंस की तरह यहाँ पर काम कर सकती हैं। तो ये सारे के सारे एडवांटेजेस हैं, ये सारे के सारे आप मान लीजिए कि स्ट्रेटेजिक रीजंस हैं जिसकी वजह से ये वाली जो दूसरी सबमरीन है ये भारत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होने वाली है। बाकी आप लोग क्या-क्या सोचते हैं इसके बारे में डेफिनेटली बताएं हमें कमेंट सेक्शन में। Thank you so much for listening, stay tuned and.